आप कहाँ से आ रहे हैं? शिकर से आ रहे हैं, राजस्तान से. तो इसके पहले कितने दिन पहले आए थे हैं देट दो महिना पहले लगभक आए थे हैं, तो ऊपर मेंगे आप ने जाच कराए आटमी बीए की कितने भूध प्रेज निकले हैं? उपर याठ दिन. उपर में कितने थे आठ और अंदर छे और सेवहीं बोला था करके तो सेवहीं लेट्रिंग से निकला और उल्टी में रोटी भी निकला तो इन इतना भूत प्रिजित मरवाने से आपको क्या फाइदा हुआ क्या भूठ को मरवाया लाज क्भी नहीं होगा तो यहां षह लाचनो को दिखाते ता बंड़े दाक्टरों कदेखे एक आज पूढ़ें की सफ सब नार्मदूंत आता था तो यह लोग क्या पीर में ठोड़ा ये व्यूहरी कई उदेर नरमनदास आती तो इस अधाय था? तो कोई बावी बाबाव को कभी दिखाया आप? बावी बाबाव को एक दो दिखाया था. तो दो क्या हुआ था? कुछ फाइदा हुआ? नहीं हुआ. तो अब ये भोद्प्रेत से आप लोगों को क्या दिक्कत होती थी? आप उसमें लडाई होती थी थी चोड़ी बात भी लडाई होती थी तो आपका मन उसमें दिमाग कैसा काम करता था तो यह अपने करते थे यह भूत प्रेथ जो थे आप उपर कितने थे नो प्लस यह दोनों मिल के टांडो मचा रहे थे अब ही हो रहा है इसा कुछ ना नहीं ह हो रहा कुछ ऑए कि इतने दिनों में अपिर कभी इसा लड़ाई जगल आप नहीं हो रहा है नहीं हो रहा है ना हो गर दियाया यह भूत प्रेथ लड़ाई लगवाते हैं मर जाओ फिर उनके साथ उनके भूत बन जाओ आप भी आकाल प्लाव मरता है वह भूत प्रेद बन जाता है ठीक है तो अभी तो के परसंट आपको फाइदा हुआ 50-60 परसंट फाइदा हुआ है आप बाकी का आज जो भूत मरवाएं है इसके बाद यह 100 पूरा हो जाएगा अज यह होगा तो पिर कितने को आपने बताया कि यहां के बारे में आज 10 7 98 अध्यारा चुस्ते नाम है व्यांच कॉमार डालेंगे किसी का काल आएगा तो आप बताएंगे नवगाई वगरा वगराएगे आप कहां से आ रहे हों हम बनारस से आ रहे हैं मीरघड से कितने साल से भूद प्रेश से आप परिशान हों हम 10 साल से कितने बावी बावाओं को दिखाया हम 10-15 बावी गावाओं को दिखाया कुछ फाइदा हुआ कोई फाइदा ने हुआ कितना रुपया दिया होगा सब बहो बाबाबाजी बतलाई उनके औसे मैंंने अच्छा यह औरत का नाम गुडिया है अभी जिसे हम लोग बात किया वो चली गई फिर हम बुलाते हैं तब रेकार्डिंग किया जाएगे